नमस्कार दोस्तों आज हम अनामिकास किचन में आपका स्वागत करते हैं आज हम आपके लिए ये रेसिपी लेके आए हैं लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज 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 कर दीजिए क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही मायने लाल मिर्च खटाई दो कली है यह है गरम मसाला यह लसन धनिया मिर्चा और यह है पानी अधा ग्लास अधनिया गाल मिसंग के लिए है आई यह तो हम मसाला पीछते हैं चक घाई js सब्सक्राइब शाज है कि कि इसमें कि सबसे पर यह डालेंगे लसन है मीचा हम दो मिचह डाल रहें आपको कम थीखा खाना है तो एक ही निदेश डառ यह जादे खाना है तो और भी डाल सकते हैं धनिया खड़ी है एक चमबच एक चमबच राई है लाल मिर्च हम मिर्चा डाल रहे हैं इसने लाल मिर्च मसाले में डालेंगे पानी डाल गए इसको थोड़ा सा और इसको पेष्ट बना लेंगे मसाले यह देखें इसको हम नेर के रख़्े हुए हैं इसी तरह से देड़े हैं हम नेर के बता दे रहे हैं आपको सहजण को कट करके इसका रिसा निकाल देते हैं इसने भरपूर मातरा में प्रोटीन फाइबर होता है डाजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है थे चोई इदेखिए पीस के दिखा रहे हैं आपको जिए थोड़ा सा पीच चाय तो जार को खोलके चेक कर लेते हैं कि और इसको चमत से थोड़ा अंदर कर दिस जो मसाला फैलना रहता है कि सभी हो जाता है यह देखें है कि थोड़ा से इसको कि सब अच्छे करके चम्मा से चला के और उठासा पानी और डाल देंगे अगर कम होगा तो ताकि अच्छे से पेष्ट बन जा इसका कि पानी कम लग रहा है थासा पानी डाल देती है कि अच्छे मिक्सर चलाते हैं कि अच्छे से पेष्ट हो जाए तो सही है नहीं हुआ हो तो फिर से चला लीजिए चेक कर गें सही रहता है कि अपका रही रखें जैस पे अन करते हैं जैस कि दो बड़े चमस तेल डालते हैं कि तेल को गरम होने देंगे भाब देख लीजिएगा उपर से जब तेल गरम हो जाए तो इसमें पच फोरन डाल दें पच फोरन चटकने लए जा तो इसमें शहीं डाल देते हैं जो धूल के नेर के रखे हुए हैं शहीं शहीं डाल देते हैं अब इसको चलाते विए दो मिनट ऐसे ही भूनेंगे हलका सब्सक्राइब के दो मिनट पका लें देखें दो मिनट पक गया है अब इसमें हम असारा डालेंगे सबसे पहले हल्दी एक चमच है गड़ा मसाला एक चोटी चमच है लाग मेंच चोटी चमच है हमारी मिच भी पीसे है इसलिए थोड़ा फ़ी डाले हमारी कराही श्टील की है थोड़ा पतले काही तो आराम से गैस मीडियम करके ये बनाएं मसाला को पुणे पेश्ट टाल दीए जो हमने पीसा था जार में अब इसको दस मिनट पकाते हैं मसाले को फिर पारी डाल देते हैं कि देखें जादे पानी इसमें बहुत जादे पानी तो सुखता नहीं पस पकने खले थोड़ा पानी पड़ता है चाहे तो आप जादे भी डाल सकते हैं कुछ लोग जो उसके साथ चुछते हैं इसको बहुत अच्छा है नमक डाल दिये हैं अब इसको ढखेंगे थोड़ा डखेंगे इसको मेडियम आज पर पकने देंगे पानी का अंदाज आप अपने हिसाब से देख लीजिए जैसा खाना हो अच्छा डालिएगा थोड़ा से हो गया है उबाल आने को है तो अच्छिए पानी डाल दी अब इसमें खटाई की कली डालके अब इसको चला कर डखेंगे पकने देंगे मेरी अमाज पर बिश्मियट अब आने के बाद धाग देंगे इसको इसको इसके पग गया है बिल्कुल कलर चेंज हो गया है और एक दम से अच्छे से पग गया है इसको हम हाथ सिच्छों के दिखाते हैं आपको यह देखें नब पग जाएगा तो ऐसे दबाएंगे तो पूरी यह अलग अलग हो जाएगी वो इस्टिक यह देखें कि अच्छा क्या है कि हम इसो को टोड़ी में निकाल के दिखा रहें आपको ऐसे सर्फ कर सकते हैं के भूग के लिए अच्छा है आप सुप साजन जी सुप टैप का भी हो जाएगा खाने के साथ दिखा सकते हैं चावल के साथ है फिस करी की तरह लगीगा आपको अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक का बटन दबाना न भूले अगर आपको हमसे कोई और रेसिपी चाहीए होगी तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें हम जरूरी ट्राइग करें करेंगे